ऐसा कौन सा पेर है जिस पर हम चड़ नहीं सकते हैं? केले के पेर पर हम चड़ नहीं सकते हैं? चावलों का देश किस देश को कहा जाता है? दोस्तों ये बहुत ही इंट्रेस्टिंग सा सवाल है अगर इसका जवाब आपको पहले से मालूम है तो कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके हमें जरूर बताएं जिसके लिए आपको पांच सेकेंड का टाइम दिया जाता है इसका सही जवाब है चावलों का देश थाइलेंड देश को कहा जाता है हमारे भारत देश का राष्ट्रिय पेर कौन सा है? इसका सही जवाब है भारत देश का राष्ट्रिय पेर बर्गर पेर है कौन सा जिव कभी मरता नहीं है? जैली फीस जैली फीस जिव कभी मरता नहीं है लाल चंदन भारत में सबसे ज़्यादा कहाँ पर पाया जाता है? दोस्तों इसका सही जवाब है अंधर परदेश में अंधर परदेश में लाल चंदन पाया जाता है कौन सा जानवर अपने बच्चों को खा लेता है? इसका सही जवाब है खरगोस्त खरगोस अपने बच्चे को खा लेता है दुनिया का सबसे पुराना फॉल कौन सा है? इसका सही जवाब है अंजी अंजीर दुनिया का सबसे पुराना फल है दुनिया का सबसे छोटा देश कौन सा है इसका सही जवाब है वैडिकन सीटी वैडिकन सीटी छोटा देश है कौन सा जानवर कभी पानी नहीं पीटा है इसका सही जवाब है कंगारू रेट पानी नहीं पीता है भारत में रबर का उतपादन सबसे ज़्यादा कौन सा राज्य करता है इसका सही जवाब है केरल केरल रबर का उतपादन सबसे ज़्यादा करता है इसका सही जवाब है खरगोस खरगोस वो जिव है जो अपने माता पीता दोनों का दूद पीता है दुनिया का सबसे बुद्धिमान देश किसे माना जाता है दोस्तों ये बहुत ही इंट्रेस्टिंग सा सवाल है अगर इसका जवाब आपको पहले से मालूम है तो comment box में comment करके हमें जरूर बताएं जिसके लिए आपको 5 सेकेंड का time दिया जाता है इसका सही जवाब है दुनिया का सबसे धिमान देश होंग को माना जाता है किस धातु का पड़ियोग मानव दिवारा सबसे पहले किया गया दोस्तों ये बहुत ही interesting सा सवाल है अगर इसका जवाब आपको पहले से मालूम है तो comment box में comment करके हमें जरूर बताएं जिसके लिए आपको 5 सेकेंड का time दिया जाता है इसका सही जवाब है तामबा का पड़ियोग मानव दिवारा सबसे पहले किया गया सरीर के सभी कारियों का नियंतरन कौन सा अंग करता है इसका सही जवाब है सरीर के सभी कारियों का नियंतरन दिमाग करता है भारत की सबसे अधिक दूत देने वाली गाय कौन सी है दोस्तों अगर इसका जवाब आपको पहले से मौलूम है तो कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके हमें जरूर बताएं जिसके लिए आपको पांच सेकेंड का टाइम दिया जाता है भारत की सबसे अधिक दूद देने वाली गाई साही वाल है किस जानवर को सीशे देखने से डर लगता है इसका सही जवाब है सुवर को सीशे देखने से डर लगता है निल आर्म स्टांग ने चांद पर जब कदम रखा तो कितना टाइम हो रहा था इसका सही जवाब है निल आर्म स्टांग ने चांद पर जब कदम रखा तो एक बच कर 17 एम हो रहा था भारत का सबसे स्वक्ष सहर कौन सा घोसित हुआ है दोस्तों ये बहुत ही इंट्रेस्टिंग सा सवाल है अगर इसका जवाब आपको पहले से मालूम है तो कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके हमें जरूर बताएं जिसके लिए आपको 5 सेकेंड का टाइम दिया जाता है भारत का सबसे स्वक्ष सहर जैपूर गोसित हुआ है विश्विकी सबसे बड़ी नहर कौन सी है दोस्तों अगर इसका जवाब आपको पहले से मालूम है तो कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके हमें जरूर बताएं जिसके लिए आपको 5 सेकेंड का टाइम दिया जाता है विश्विकी सबसे बड़ी नहर स्वेज नहर है आग बर्षाने वाला पेर कहा है? इसका सही जवाब है आग बर्षाने वाला पेर मलेसिया में है कि इस देश में सबसे अधिक महिलाएं है? दोस्तों ये बहुत ही इंट्रेस्टिंग सा सवाल है अगर इसका जवाब आपको पहले से मालूम है तो कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके हमें जरूर बताएं जिसके लिए आपको पांच सेकेंड का टाइम दिया जाता है इसका सही जवाब है सोवियत संग में सबसे अधिक महिलाएं है भारत में कुल कितने रेडियो स्टेशन है भारत में खुल एकान में रेडियो स्टेशन है वो क्या है जिसे कोट, कचड़ी या थाना हो हर जगा लोग खाने को कहते है दोस्तों ये बहुत ही इंट्रेस्टिंग सा सवाल है अगर इसका जवाब आपको पहले से मालूम है तो कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके हमें जरूर बताएं जिसके लिए आपको पांच सेकेंड का टाइम दिया जाता है दोस्तों इसका सही जवाब है जिसे कोड कचहरी या थाना हो या हर जगा लोग खाने के लिए कहते हैं वो है कसम वो कौन सी जगा है जहां अमीर हो या गरीब सब को कटोड़ा लेकर खड़ा होना पड़ता है इसका सही जवाब है पानी पूरी की दुकान पर अमीर हो या गरीब सब को कटोड़ा लेकर खड़ा होना पड़ता है